Hello everyone, so a very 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 good evening to all of you. Praveen Chaudhary यानी कि आपके पीसी बाबा का आप सभी लोगों को वापस से तहे दिल से नमस्कार। तो गाइज फाइनली इंतजार की जो घड़ियां हैं वो हो चुकी हैं खत्म और नवंबर 2022 के CSWT एग्जाम्स के अंदर जिन भी बच्चों ने पार्टिसिपेट किया था उन सभी बच्चों के लिए आईसीएसआई ने यहां पे अनाउंसमेंट कर दिया है कि परसों यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर को आपका रिजल्ट जो है शाम को ठीक चार बजे आने वाला है। ऑल्दो मैं बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंट हूं कि आपका जो ये एग्जाम है ये बहुत ही अच्छे मार्क्स से पास होने वाला है। द रीजन बीइंग कि आपने जिस लेवल की पढ़ाई करी है ना उसके बाद में फेल होने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। लेकिन इसी के साथ में दिमाग में सवाल ये आता है कि सर सीएसडब्ल्यूटी जो है वो तो हमारा पास हो ही जाएगा, लेकिन व्हाट नेक्स्ट? सीएसडब्ल्यूटी करने के बाद में अगला जो पड़ाव है वो हमारा क्या रहने वाला है? तो गाइज बोले सुना तो है नाम रहेगा CS Executive का, लेकिन क्या होता है CS Executive, क्या क्या कंटेंट उसके अंदर रहता है, किस तरीके से हमें उसको अप्रोच करना होगा, कैसे हमें आगे बढ़ना होगा, सर इसके बारे में हमें कुछ भी नहीं पता है सर, राइट। तो गाइज आज का जो ये वीडियो है इस वीडियो के अंदर हम यहाँ पे ये देखने वाले हैं कि अगला जो पड़ाव आपका है जिसका नाम है CS Executive, उस पड़ाव में क्या-क्या चीजें आपको दी हुई है, कैसे इसके लिए आपको अप्रोच आगे करना होगा और किस तरीके से आपको स्ट्रेटेजी जो है वो यहाँ पे बना के चलनी पड़ेगी, सो that जैसे ही आपका रिजल्ट आ जाए उसके बाद में इमीडिएटली आप क्या कर पाए, CS Executive के लिए अपनी जो तैयारी है वो बहुत ही अच्छे तरीके से कर पाए। गाइज मैं यहां पे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इस वीडियो को आप आखिरी मोमेंट तक जरूर देखिएगा। जब आप ये आखिरी मोमेंट तक देखेंगे तो CS Executive के बारे में सारी की सारी जो चीजें रहेंगी ना वो आपके दिमाग में क्लियर हो जाएंगी और इससे आपका जो आने वाला रास्ता होगा ये रास्ता जो है वो आपको साफ दिखाई देने लगेगा कि हमें अगला जो पड़ाव है उसमें किस तरीके से अप्रोच करना चाहिए। चलिए सर स्टार्ट करते हैं। लेकिन हाँ, स्टार्ट करने के पहले मैं वापस से आप सभी लोगों को कहना चाहूंगा कि अगर आपको CSCartindia के एफर्ट्स पसंद आते हैं तो प्लीज इस वीडियो को आप लाइक जरूर कर दीजिएगा और इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। द रीजन बीइंग कि जिस तरीके से सीएसडब्ल्यूटी के आखिरी पल तक CSCartindia आपके साथ में था, वैसे ही CS Executive के अंदर भी हम आपके साथ में आखिरी पल तक रहने वाले हैं, इस बात का हम आपसे वादा करते हैं, राइट। चलिए सर, सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले अगर मैं यहां पे बात करूं तो सवाल है हमारे मन के अंदर कि सर ये CS Executive जो है वो आखिर होता कैसा है, क्या चीजें इसके अंदर रहती हैं, कितने सब्जेक्ट रहेंगे, क्या बोले यहां पे पासिंग का परसेंटेज रहने वाला है, इनके बारे में एक बार हमें बता दीजिएगा। तो गाइज यहां पे बहुत ध्यान से देखिएगा क्या कहा गया। सबसे पहली बात, यहां पे आपके कुल मिला के आठ सब्जेक्ट हैं जो कि दो ग्रुप्स में आपको यहां पे क्या करके दिए गए हैं, डिवाइड करके दिए गए। सबसे पहले वाला जो ग्रुप आपका होगा इसमें कुल मिला के चार सब्जेक्ट्स हैं जो कि है company law, tax law, GIGL और कौन सा है एसबीईसी। सर कंपनी लॉ के बारे में बताने की रिक्वायरमेंट नहीं है, द रीजन बीइंग कि सीएसडब्ल्यूटी में आप ये टॉपिक के बारे में पढ़ भी चुके हैं, इसके बारे में ट्रेलर जो है वो आपने देख लिया, राइट। इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पे ये है कि यहां पे अब आपका ये जो सब्जेक्ट होगा ये एमसीक्यू पैटर्न वाला नहीं रहेगा। तो सर ये सब्जेक्टिव पैटर्न वाला रहेगा, मतलब, मतलब ये कि आपको जो क्वेश्चन दिया जाएगा उसमें आपको चीजों को एनालाइज करना होगा और इलोबरेट करके जो आपका आंसर है वो आपको यहाँ पे प्रेजेंट करना पड़ेगा, आपको इलोबरेशंस करने पड़ेंगे। गॉट द पॉइंट? बोले ठीक है साहब, कैसे करते हैं, क्या होता है, अपन आगे चल के बात डिटेल में करेंगे। सर ये पूरा का पूरा जो एक पेपर आपका है वो रहेगा कितने मार्क का, 100 मार्क का, जिसको सॉल्व करने के लिए आपको 3 आवर्स का टाइम जो है वो दिया जाएगा। 3 घंटे का वक्त जो है वो आपको यहाँ पे मिलने वाला होगा। और ये बहुत ध्यान से सुनिएगा कि कंपनी लॉ में पास होने के लिए आपको 100 में से कितने 40 मार्क्स जो है, यानी कि 40% मार्क्स जो होंगे वो इंडिविजुअली आपको यहाँ पे लेके आने रहेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद में जो दूसरा सब्जेक्ट आपका यहाँ पे आएगा उसका नाम क्या है, टैक्स का लॉ। सर हमने इकोनॉमिक्स में सीएसडब्ल्यूटी में पढ़ा था हल्का सा कि भैया गवर्नमेंट के पास में जो रेवेन्यू आता है उसमें से एक रेवेन्यू आपका होता है जो कि टैक्स के नाम पे आता है। टैक्स दो टाइप का होता है, पहला डायरेक्ट वाला होता है, दूसरा इनडायरेक्ट वाला होता है। तो इस तरह ये डायरेक्ट टैक्स में क्या-क्या चीजें आती हैं, इनडायरेक्ट टैक्स में क्या-क्या चीजें आती हैं, उसके बारे में पूरा डिटेल्ड स्टडी जो है वो आप लोग यहाँ पे करने वाले हैं और 100 मार्क्स का प्रिपरेशन जो होगा वो आपको यहाँ पे करना होगा। गॉट द पॉइंट? हालांकि इसमें एक बात बहुत अच्छी है कि जो आप ऑलरेडी सीएसडब्ल्यूटी में कर चुके हैं उसी पैटर्न से आपका टैक्स लॉ का जो पेपर होगा वो यहाँ पे कंडक्ट किया जाएगा, यानी कि एमसीक्यू बेस्ड पेपर जो है वो यहाँ पे आपका लिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक नेगेटिव बात भी है, वो क्या है कि सर सीएसडब्ल्यूटी में अगर मान लो कोई क्वेश्चन का जवाब आपको नहीं आता है, आपने तुक्का मार दिया था, लेकिन यहां पे आप तुक्का नहीं मार पाओगे। अगर जवाब आपका गलत हो जाता है तो ऐसे केस में एक मार्क तो वैसे ही आपका चला गया, लेकिन और 0.25 मार्क जो है वो आपका क्या हो जाएगा, नेगेटिव में हो जाएगा। यानी कि यहां पे आपको नेगेटिव मार्किंग जो है वो दी गई। इसका मतलब ये हुआ कि अगर 4 क्वेश्चंस के जवाब आपने गलत दे दिए तो एक मार्क जो आपका होगा वो डिडक्ट हो जाएगा सही जवाबों में से भी, राइट। चलिए अगला पॉइंट यहां पे आता है आपका कौन सा, जे आई जी एल। सर ये क्या है? जे का मतलब होता है जुरिस्प्रूडेंस, मतलब लॉ का नॉलेज रखने वाला। आई का मतलब होता है इंटरप्रिटेशन, जो भी आपके लॉ वगैरह होंगे उनको जानने वाला, उसको इंटरप्रेट करने वाला, उसको समझने वाला। फिर इसके बाद में आता है जी, जी मतलब general laws. Got the point? Sir चूंकि आपको पता है कि आप Company Secretary बनने वाले हो तो जनरल लॉज के बारे में नॉलेज जो है वो आपको यहाँ पे होना चाहिए। यहाँ पे कुल मिला के अगर मैं बात करूंगा तो लगा लीजिए कि 17 एक्ट्स जो है ना, 17 अलग-अलग कानून जो है वो यहां पे आपको दिए गए होंगे जिनके बारे में स्टडी आपको करना होगा और अगेन डिस्क्राइब करके जो आंसर है ना वो आपको यहां पे लिखना पड़ेगा। ये पेपर भी आपका कितना 100 मार्क का रहेगा। फिर इसके बाद में एक आता है आपका एसबीईसी, मतलब, मतलब sir setting up of the business entity and its closure. Business entity को सेटअप करना और फिर उसके बाद में उसको क्या कर देना, क्लोज कर देना, उसको बोले बंद करना। इसके लिए बहुत सारे प्रोसीजर होते हैं सर, बहुत से प्रोसेस जो है वो आपको फॉलो करने पड़ते हैं। तो क्या-क्या प्रोसेस होगा, क्या-क्या प्रोसीजर होगा, इसके बारे में पूरा जो स्टडी आपका रहेगा वो अपन यहाँ पे करेंगे। और ये भी आपका क्या रहने वाला है, सब्जेक्टिव, यानी कि एमसीक्यू बेस्ड नहीं होगा, आपको यहाँ पे चीजों को इलोबरेट करना पड़ेगा। ये भी कितने मार्क का, सब कुल मिला के 100 मार्क्स का।
अंडरस्टूड द पॉइंट बोले, ठीक है साहब। अच्छा हाँ अगर बोले आपको ग्रुप वन का एग्जाम जो है वो पास करना है तो ऐसे केस में यहाँ पे आपको 400 मार्क्स में से इंडिविजुअली मैंने आपसे कहा कि 40 40 40 और 40 आपको लेके आ रहा है, लेकिन अगर मैं एग्रीगेट की बात यहाँ पे करूँगा तो आपको 200 मार्क्स जो है वो यहाँ पे आपको क्या करने पड़ेंगे, सिक्योर करने पड़ेंगे, तब आपका क्या होगा, जो ग्रुप वन होगा ये आपका यहाँ पे क्लियर होगा। सेम ऐसे ही अगर मैं ग्रुप टू के बारे में बात करूँगा तो एक है आपका सीएमए कॉर्पोरेट मैनेजमेंट अकाउंटिंग, एक है आपका एफएसएम फाइनेंशियल एंड मैनेजमेंट वाला अकाउंटिंग, एक है आपका ईबीसीएल मतलब इकोनॉमिक बिजनेस एंड कमर्शियल वाला law, economic business and commercial वाला लॉ, और फिर एक है आपका एसएलसीएम यानी कि सिक्योरिटीज लॉ एंड कैपिटल वाला मार्केट। गॉट द पॉइंट? इनके बारे में भी थोड़ी-थोड़ी बातें जो हैं वो आपने सीएसडब्ल्यूटी में पढ़ी हुई हैं, लेकिन डिटेल में अगर मैं बात करूँगा तो इलोबरेटिव जो आपका होगा वो अपन अभी CS Executive में क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले। इसमें से ये बहुत ध्यान से सुनिएगा कि अगर मैं कॉर्पोरेट मैनेजमेंट अकाउंट और अगर मैं एफएसएम के बारे में बात यहां पे करूंगा तो ये आपका अगेन कैसा रहने वाला है, एमसीक्यू बेस्ड रहने वाला है। लेकिन अगर मैं बात करता हूं ईबीसीएल और एसएलसीएम के बारे में तो ये वापस से आपका सब्जेक्टिव रहने वाला है और हर एक पेपर जो आपका होगा ये हंड्रेड हंड्रेड मार्क का होगा, जिसमें से आपको क्या करना है, इंडिविजुअली 40 मार्क्स जो है वो आपको यहाँ पे सिक्योर करने रहेंगे, यानी कि कुल मिला के वही आपका 400 मार्क का पेपर होगा, जिसमें से 200 मार्क्स जो है वो आपको यहाँ पे पासिंग के तौर पे लेके आने रहेंगे। कितने लाने होंगे मेरे भाई? 200 मार्क्स जो है वो आपको यहाँ पे लाने रहेंगे। Understood the point? Done sir. तो कुल मिला के अगर मैं CS Executive के ओवरव्यू के बारे में बात करूँ, ये आपका कंटेंट होगा जो कि आपको यहाँ पे पढ़ना है। और ये ध्यान रखिएगा सर, यानी कि यहाँ पे पॉइंट ये आया कि 400 मार्क का ये और 400 मार्क का ये, दोनों मिला के आपके जो 8 पेपर है ये कितने मार्क्स के होंगे, 800 मार्क्स के होंगे। और पास होने के लिए आपको 50% का मतलब क्या हुआ, 400 मार्क्स जो है वो आपको यहां पे लाने हैं, जिसमें से 200 मार्क्स आपको यहां पे लाने हैं और 200 मार्क्स जो आपके होंगे वो आपको यहां पे लेके आने रहेंगे। अंडरस्टूड द पॉइंट सर? 8 सब्जेक्ट पढ़ने हैं, यस, 6 सब्जेक्ट तो ऑलरेडी आप सीएसडब्ल्यू में पढ़ने की आदत जो है वो डाल ही चुके हो, दो ही एक्स्ट्रा सब्जेक्ट जो आपके रहेंगे वो आपको यहां पे पढ़ने पड़ेंगे। ठीक है, चलिए सर अगला सवाल यहां पे आता है sir, what should be the study pattern? हमारा पढ़ने का जो तरीका है वो क्या रहना चाहिए ताकि एक ही अटेम्प्ट में हमारा जो ये एग्जाम है CS Executive का ये बहुत ही अच्छे मार्क्स से पास हो जाए। तो गाइस ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, डिपेंड करता है कि आपका सीएसडब्ल्यूडी का जो एग्जाम है वो कब हो रहा है। साल में 4 बार होते हैं। एक होता है वो बच्चों का जो जुलाई और जनवरी में एग्जाम देते हैं और सीएसडब्ल्यूडी को पास करते हैं। ध्यान रखिएगा उनके लिए अगला एग्जीक्यूटिव का अटेम्प्ट देने के लिए सिर्फ और सिर्फ 4 महीने का टाइम पीरियड जो है वो यहां पे उनको मिलता है, सिर्फ 4 महीने।
लेकिन अगर मैं आप लोगों के बारे में बात करूंगा, सर हम लोग कौन से, वो वाले बच्चे जो या तो नवंबर में सीएसडब्ल्यूडी का एग्जाम देते हैं और या तो फिर वो मई के अंदर सीएसडब्ल्यूडी का एग्जाम जो है वो देते हैं और अपने एग्जाम को पास करते हैं। गॉट द पॉइंट? आपके लिए तो भाई साहब मैं ये कहना चाहूंगा कि you are one of the luckiest person of this CS course. Sir कैसे? आपको यहां अपनी प्रिपरेशन करने के लिए छह महीने का टाइम पीरियड जो है वो यहां पे मिलता है। मतलब ये बहुत ध्यान से सुनिएगा कि जिन बच्चों को यहां पे सिर्फ चार महीने का टाइम पीरियड मिल रहा है, मजबूरन उनको यहां पे क्या करना होगा, सिर्फ और सिर्फ एक ही ग्रुप का एग्जाम जो है वो यहां पे देना होगा, मजबूरन, they don't have any option, right. लेकिन अगर मैं आपके बारे में बात करूं तो आपके लिए तो मेरे भाई यहां पे एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि छह महीने का प्रिपरेशन करके, सिक्स मंथ्स का प्रिपरेशन करके आप अपने दोनों ग्रुप का एग्जाम जो है वो पास कर भी सकते हैं। एंड यहां पे आपको मोटिवेट करने के लिए मैं यहां पे दिखाना चाहूंगा कि पिछली बार जो नवंबर 2022 के एग्जाम्स हुए थे सीएसडब्ल्यूडी के, फिर उसके बाद में जो जून 2022 के एग्जाम्स हुए थे CS Executive के, उसके अंदर ये छह लोगों ने सिर्फ छह महीने पढ़ाई करके अपने बोथ ग्रुप्स को पास भी किया और ऑल इंडिया रैंक जो है वो यहां पे हासिल किया। और इनके अलावा अगर मैं इन लोग, इन बच्चों के बारे में बात करूंगा, इन्होंने अपने अपने बोथ ग्रुप्स का एग्जाम देके अपने अपने सब्जेक्ट में इन्होंने हाईएस्ट मार्क्स जो है वो भी लेके आए। अगर मैं बात करता हूं ईबीसीएल के बारे में तो 83, सीएमए के बारे में 82, एफएसएम के अंदर 74, फिर एफएसएम के अंदर 74, फिर टैक्स लॉ के अंदर 73, फिर कंपनी लॉ में 71, जीआईजीएल में 71, एसबीसी में 71, एसएलसीएम में 65 marks, highest marks. Got the point? तो ये बहुत ध्यान से सुनिएगा कि अगर आप प्रॉपर तरीके से प्रिपरेशन करते हैं तो जैसे कि CSCARTINDIA के इन बच्चों ने एक्सेल किया है, ऐसे ही आप भी यहां पे एक्सेल कर सकते हैं, राइट। चलिए सर, इसके अलावा अगर मैं यहां पे बात करूंगा तो ये बहुत ध्यान से सर, छह महीने हमारे पास में है और जैसे कि हमारे पास ने हमने क्या किया था सीएसडब्ल्यूडी में एक टारगेट जो है वो यहां पे लेके चला था कि हमें इस एग्जाम के अंदर जब तक बोले हम तोड़ेंगे नहीं तब तक हम छोड़ेंगे नहीं और 180 से ज्यादा मार्क्स जो है वो हम लाके रहेंगे ही रहेंगे। वही वाली चीज अगर मैं यहां पे भी बात करूंगा, हम पहले से डिसाइड करके चलेंगे कि सर छह महीने हमारे हाथ में है, ये हमारे लिए गोल्डन वाला अटेम्प्ट है जिसके अंदर हम जून 2023 के अंदर ही दोनों ग्रुप्स के जो एग्जाम है वो निकाल सकते हैं और बहुत ही अच्छे मार्क्स से निकाल सकते हैं। ऑल इंडिया रैंक जो है वो भी बोले हम यहां पे क्या कर पाएंगे, हासिल कर पाएंगे, राइट। हाँ सर, तो ये बहुत ध्यान से सर, इसके लिए क्या करेंगे, पैटर्न क्या रहेगा। सबसे पहले आपकी जो रेगुलर क्लासेस हैं ये चलेंगी, लाइव क्लासेस जो आपकी रहेंगी रेगुलर वाली वो आपकी चलने वाली। फिर इसके बाद में आपका डाउट सॉल्विंग सेशन जो है ये हैंड टू हैंड होगा, यानी कि सुबह आप क्लास करेंगे फिर दोपहर को आपका डाउट सॉल्विंग सेशन होगा, लाइव डाउट सॉल्विंग सेशन जो है वो आपका रहने वाला है, जिसमें कि आज सुबह जो कंटेंट आपने पढ़ा था उसी कंटेंट को आप आज के आज यहां पे अपनी फैकल्टी से पूछेंगे और अगर कोई भी डाउट आपके मन में होगा तो उसको आज ही यहां पे क्या कर लेंगे, क्लियर कर लेंगे। फिर इसके बाद में अगर मैं बात करूंगा तो फिर आपका रहेगा वीकली टेस्ट। जैसे ही आपका एक हफ्ता कंप्लीट हो जाता है, दो हफ्ते कंप्लीट हो जाते हैं, तो हर संडे को हर संडे को कंप्लीट हो गए सिलेबस के ऊपर आपका जो वीकली टेस्ट है वो कंडक्ट किया जाएगा। और फिर इसके बाद में आपकी बूस्टर क्लासेस होंगी जिसके अंदर आपके राइटिंग का जो प्रैक्टिस है वो अलग से करवाया जाएगा, जिसके अंदर किसी भी क्वेश्चन का आंसर जो है वो प्रोफेशनल वे में कैसे लिखा जा सकता है उसके बारे में यहाँ पे डिस्कशन जो है वो अपन करेंगे। गॉट द पॉइंट? और फैकल्टी जो है अपनी लैंग्वेज के अंदर, अपनी राइटिंग के अंदर आपको लिख के बताएगा कि अगर इस क्वेश्चन का आंसर लिखना है तो कैसे इसका आंसर प्रोफेशनल वे में हो सकता है, राइट। फिर इसके बाद में सर रिवीजन बैच आपका रहेगा अलग से। जैसे ही आपका रेगुलर वाला जो क्लास है वो कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद में आपका रिवीजन बैच होगा। रिवीजन बैच के बारे में आपका रहेगा चालीसा रिवीजन। सही है, चालीसा रिवीजन क्या होता है सर? तो याद है मेरे भाई सीएसडब्ल्यूटी में जो आपको चार्ट बना के दिए गए थे वो चार्ट्स में से अपने रिवीजन जो है वो किया था। सेम इसी तरीके से अगर मैं एग्जीक्यूटिव के अंदर बात करूंगा तो आपके लिए अलग से यहां पे चालीसा नाम की जो बुक है वो बनाई जाती है, जिसमें से कि आपको अलग से रिवीजन जो होगा वो आपका रेगुलर क्लास कंप्लीट हो जाने के बाद में आखिरी मोमेंट पे आपको करवा के दिया जाएगा, राइट। फिर इसके बाद में अगर मैं बात करूंगा तो मैराथन वाली क्लास भाई साहब, अभी मैराथन क्लास की बात अगर मैं करूं तो ऑलरेडी आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि कितनी ज्यादा इफेक्टिव होती है आपकी मैराथन वाली क्लासेस है, जब आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो चुका होता है और एक ही दिन के अंदर हमें क्या करना होता है, रिविजन जो है वो करना रहता है, राइट। फिर इसके बाद में अगर मैं बात करूंगा तो लाइव टेस्ट की बात कीजिए भाई साहब, फुल कोर्स वाला टेस्ट, पहले आपका चैप्टर वाइज वीकली टेस्ट होता है और फिर इसके बाद में जब पूरा सिलेबस आपका कंप्लीट हो चुका होता है और फिर जब ऑलरेडी आप एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार, सात बार, सेवन टाइम्स जब आप अपने कंटेंट को रिवाइज कर चुके होते हैं तो आठवीं बार आपका लाइव टेस्ट जब होगा फुल कोर्स वाला और वहां पे जो आप क्वेश्चंस के आंसर दे पाओगे तो जो कॉन्फिडेंस आपका वहां पे बढ़ेगा एकदम बहुत ही बढ़िया तरीके से, राइट। और फिर इसके बाद में मेरे भाई महा मैराथन, सर ये क्या होता है? जैसे सीएसडब्ल्यूटी में आपने किया था, क्या किया था सर? एग्जाम होने के जस्ट एक दिन पहले पूरे सिलेबस को हमने क्या कर दिया था, कंप्लीट कर दिया था। सेम इसी तरीके से अगर यहां मान लीजिए जून में फर्स्ट ऑफ जून को आपका पहला पेपर है जीआईजीएल का, तो उसके एक दिन पहले पूरा का पूरा जो सिलेबस आपका रहेगा उस सिलेबस को अपन यहां पे क्या करने वाले हैं, कंप्लीट करने वाले। फिर इसके बाद में मेरे भाई last but not the least यहां पे आता है आपका स्टडी प्लानर। ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, अगर मैं बात करता हूं स्टडी प्लानर के बारे में तो ये आपका बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अमेजिंग वाली चीज है। ये देखिए यहां पर क्या होता है, आपके पास में यहां बकायदा पूरा का पूरा स्टडी प्लानर जो है वो बना के दिया जाता है, जिसमें कि आप ये लगा लीजिएगा कि कौन से सब्जेक्ट का कौन सा लेक्चर जो है वो आपने डे वन पे कंप्लीट किया था, फिर उसको अगर आपको रिवाइज करने का है तो पहला रिवीजन आपका कब आपको करना है, दूसरा रिवीजन आपको कब करना है और तीसरा रिवीजन आपको कब करना है साइंटिफिक तरीके से, ताकि जो पहले दिन का कंटेंट आपका है वो बहुत ही अच्छे तरीके से आपका क्या हो जाए, रिवाइज हो जाए, right. Sir study planner and study tracker दोनों की बात अगर मैं यहां पे करूंगा तो ये आपका यहां पे आ जाएगा। सर जैसे अगर मैं पिछले वाली बैच की बात करूं, फर्स्ट ऑफ जून को लाइव बैच जो है वो स्टार्ट हुआ था, जिसमें पहले दिन कंपनी लॉ, जीआईजीएल, टैक्स लॉ, ईबीसीएल, फिर इसके बाद में company law, SBC, tax law, EBCL. Sir कौन से टॉपिक पे अपन ने बात करी है, कौन से चैप्टर को वहां पे पढ़ा है, उसको पहली बार अपन ने कब पढ़ा, दूसरी बार उसको रिवाइज कौन से दिन करना है, तीसरी बार तीसरे दिन, तीसरी बार कौन से दिन रिवाइज करना है, चौथी बार कौन से दिन रिवाइज करना है, ये पूरा शेड्यूल बना के आपको यहां पे सिंपली प्रोवाइड किया जाता है ताकि आप अपनी स्टडी को प्रॉपर तरीके से प्लान जो है वो भी कर लें और साथ में इस बात को आप ट्रैक भी करते रहें कि क्या आपकी जो पढ़ाई है वो सही डायरेक्शन में जा रही है और या फिर नहीं। गॉट द पॉइंट. पहले दिन से लेकर अगर मैं बात करूंगा तो लास्ट डे तक, यानी कि फर्स्ट ऑफ जून से बैच स्टार्ट हुई थी, इसके बाद में अगर मैं बात करूंगा तो थर्टीएथ ऑफ अक्टूबर तक। गॉट द पॉइंट. पूरा का पूरा जो शेड्यूल आपका है वो यहां पे रहता है, जिससे आप ट्रैक कर पाते हैं कि सर मेरी स्टडी जो है वो कैसी चल रही, कैसी नहीं चल रही। अंडरस्टूड द पॉइंट? बोले ठीक है साहब। तो ये दस चीजें मेरे भाई, आपको ध्यान होगा जब हम सी एस डब्ल्यू टी में थे हमने यही डिसाइड किया था कि कोई भी सब्जेक्ट को कंसेप्ट्स के साथ में अगर नौ से दस बार रिवाइज किया जाए तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि उस एग्जाम में हम क्या हो जाए, फेल हो जाए, सवाल ही पैदा नहीं होता, राइट। तो वही अप्रोच जो है वो अपन यहां पे अप्लाई करने वाले हैं, वही पैटर्न जो है वो अपन यहां पे भी अप्लाई करने वाले हैं कि सबसे पहले जब हमारा रेगुलर वाला क्लास यहां पे चल रहा होगा तो हम यहां तक, अगर मैं यहां तक बात करूं, रेगुलर क्लास करेंगे, फिर doubt solving session same day करेंगे ताकि दूसरी बार आज ही के आज आपका रिवाइज जो है वो हो जाए। फिर एक हफ्ते के बाद में आपका वीकली टेस्ट होगा ताकि पूरा का पूरा हफ्ते भर का स्टडी जो है वो तीसरी बार आपका रिवाइज हो जाए। फिर आपकी बूस्टर क्लासेस रहेंगी ताकि जिन क्वेश्चंस को वहां पे पूछा जा सकता है वो क्वेश्चंस पे जो पास्ट एग्जाम में पूछे जा चुके हैं उसके ऊपर प्रिपरेशन जो है वो आपका यहाँ पे हो जाए। और फिर इसके बाद में आपका रहेगा क्या, रिविजन, ताकि आपका फाइनल मैराथन स्टार्ट होने के पहले एक बार और यहाँ पे रिवाइज जो है वो आपका कंटेंट हो जाए। गॉट द पॉइंट. और फिर इसके बाद में मेरे भाई जो हमारा आखिरी महीने का घमासान रहता है, जैसे सी एस डब्ल्यू टी में रहा था, वही घमासान अपन यहां पे भी करने वाले हैं ताकि पूरा का पूरा कंटेंट जो है वो कम से कम दस बार यहां पे क्या हो जाए, आपका रिवाइज हो जाए। अंडरस्टूड द पॉइंट. ध्यान रखिएगा मेरे भाई, आप लोगों ने डिसाइड किया था सी एस डब्ल्यू टी में कि 180 प्लस मार्क्स लाने ही लाने हैं। इस बार लेट अस डिसाइड कि सर हमें यहां पे सबसे पहली बात तो ये कि ऑल इंडिया रैंक लाने के लिए जी जान लगा देना है, लेकिन अगर ऑल इंडिया रैंक नहीं भी आ पाए, सर सबका तो नहीं आ पाएगा, कॉमन सेंस की बात है, राइट, लेकिन कम से कम हमें यहां पे टारगेट करके चलना है कि बोथ ग्रुप जो है ये हमें यहां पे पास करना है, यानी कि यानी कि जून 2023 के 23 के एग्जाम के बाद में हमारा डायरेक्ट एडमिशन जो है वो कहां पे होना चाहिए, सीएस प्रोफेशनल में होना चाहिए, ताकि अगले जून 2024 में हमारे जो एग्जाम्स हैं वो पूरे तरीके से कंप्लीट हो जाएं और सिर्फ ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट जो है वो आपकी यहां पे बची रहे, राइट। तो ये स्टडी पैटर्न होगा जो कि अपन यहाँ पे क्या करने वाले, फॉलो करने वाले। सर सवाल यहाँ पे एक और आता है क्या, तो प्रिपरेशन जो है उसको बोले अपन स्टार्ट यहाँ पे करने वाले कैसे हैं, तो इसके लिए एनालाइज करना बहुत जरूरी होगा, ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। क्या सबसे पहली बात तो ये कि अभी 23 या 24 तारीख को आपका जो रिजल्ट होगा सी एस डब्ल्यू टी का वो आ जाएगा। फिर इसके बाद में एडमिशन वगैरह करने में तकरीबन एक हफ्ते का टाइम पीरियड जो है वो आपका लग जाएगा। और फिर इसके बाद फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2022 से आप प्रिपरेशन करना स्टार्ट करेंगे, जो कि थर्टी फर्स्ट ऑफ मई 2023 तक चलेगा, राइट सर। यहां पे कुल मिला के एग्जैक्टली 6 महीने का टाइम पीरियड जो है वो आपके पास में है, यानी कि 180 डेज का जो टाइम पीरियड होगा वो आपके पास में यहां पे बचेगा, राइट। जैसा कि मैंने आपसे कहा, मैं दोबारा से आपको कहना चाहूंगा कि दिस इज योर गोल्डन वाला अटेम्प्ट, गोल्डन चांस है मेरे भाई, गॉट द पॉइंट। ये चांस सिर्फ दो बच्चों को मिलता है, एक वो बच्चा जिसने नवंबर में सीएसडब्ल्यूडी दिया होगा और दूसरा वो बच्चा जिसने मई में सीएसडब्ल्यूडी जो है वो दिया होगा और पास कर लिया होगा, राइट। तो टारगेट यहां पे आपका क्या रहेगा कि बोथ ग्रुप जो है वो हमें जून 2023 में यहां पे क्या करना है, पास करने का है। फिर इसके बाद में मेरे भाई बहुत ध्यान से देखिएगा, सबसे पहला काम क्या करेंगे, आपको डिसाइड करना है कि थर्टीएथ ऑफ नवंबर 2022 के पहले पहले आईसीएसआई की वेबसाइट पे जाके CS Executive के लिए आपको कर लेना है रजिस्ट्रेशन। सर क्यों ऐसा, 30 नवंबर के पहले ही क्यों करना है? क्योंकि ध्यान रखिएगा अगर गलती से आपका जो एडमिशन है वो 30 नवंबर के बाद में होता है तो दिसंबर में देने के लिए आपको सिर्फ ए, सॉरी जून में देने के लिए, जून में देने के लिए आपको सिर्फ एक ग्रुप जो है वही मिलेगा। आप दोनों ग्रुप के एग्जाम देने की बात वहां पे नहीं कर पाएंगे, सवाल ही पैदा नहीं होता। ये समझा? तो 30 नवंबर 2022 के पहले पहले आपको आईसीएसआई के पास में रजिस्ट्रेशन जो है वो करना होगा। प्रोसेस वापस से वही सिंपल है, I C S I dot E D U पे आप जाएंगे, वहां पे ऑनलाइन सर्विसेज का टैब आपको दिया गया होगा और नीचे से अगर आप देखेंगे तो थर्ड लास्ट वाला जो पॉइंट आपका होगा जिसमें कहा जाएगा registration into the CS executive for C S W T pass वाले स्टूडेंट, उस पर आपको क्लिक करना होगा और आगे का जो प्रोसेस है वो आपको करना रहेगा। गॉट द पॉइंट? ये ध्यान रखिएगा कि 30 नवंबर के पहले करना है, डेट को आप वहां पे मार्क कर लीजिएगा, राइट। चलिए अगला point, sir take your online classes. अरे सर मैं तो face to face classes join करने के बारे में सोच रहा था। गाइस ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, अब आप वो बच्चे नहीं हैं जो 8वीं क्लास में, 9वीं क्लास में, 10वीं क्लास में पढ़ रहे हो और जिसको इमेच्योर बच्चा कहा जाए और ये कहा जाए कि भैया इसको तो बैठाना पड़ता है, इसको तो बैठा के करवाना पड़ता है। अब आप मैच्योर हो चुके हैं। जब आप मैच्योर हो चुके हैं, जब आप ये जानते हैं कि आपके माँ-बाप जो पैसा कमा रहे हैं उसके लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है, दिन रात एक कर देने पड़ते हैं, खून पसीना एक कर देना पड़ता है, खाना पीना सब कुछ भूल जाना पड़ता है, तो उन माँ-बाप का पैसा बचाना और फायदे वाली जो चीज है उसको करना ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। गॉट द पॉइंट? अब वो मोमेंट नहीं रहा कि आपको हाथ पकड़ के बैठाना पड़ेगा कि बेटा बैठ और ये पढ़ाई कर। अब आप ये समझ चुके हैं, आप ये मैच्योर हो चुके हैं कि अगर हमें अर्निंग करनी है और हमें मम्मी पापा के जो हार्ड अर्न मनी रहेगा उसको अगर बचा के रखना है तो हमें यहां पे चीजें सोच समझ के करनी पड़ेगी और वो पैसे को बर्बाद होने नहीं देने का है। बहुत ध्यान से सुनिएगा, अगर आप 8वीं, 9वीं, 10वीं, 11वीं, 12वीं क्लास तक अगर आप फेस टू फेस क्लास करते हो, उसका कारण क्या रहता है कि सर मैं खुद से पढ़ नहीं पाऊंगा क्योंकि मेरे पास में बोले डेडिकेशन नहीं है, मुझे बैठा के पढ़ाना पड़ेगा, मैं इमेच्योर हूं। पर अब आप मैच्योर हो चुके हैं, यू नो सही क्या, गलत क्या, अच्छा क्या, बुरा क्या, मां बाप के लिए मुझे क्या करना होगा।
You know about this, got the point. तो ऐसे केस में अगर मैं यहां कंपैरिजन करूं, सबसे पहली बात say no to face to face classes and say yes to online वाले classes. So why that so? कारण क्या है? कारण यह है, सबसे पहली बात पैसा। अगर मैं फेस टू फेस क्लासेस के बारे में बात करूंगा तो आपको CS Executive की क्लासेस करने के लिए कम से कम पचास हजार से लेके सत्तर हजार रुपया जो है ये आपको यहां पे देना पड़ेगा, जो कि क्या है, बहुत मतलब बहुत ज्यादा है। सोच के देखिए, पचास हजार रुपए से लेके कितना, सत्तर हजार रुपए। लेकिन अगर मैं ऑनलाइन क्लासेस के बारे में बात यहां पे करूंगा तो आपको यहां पे मैक्सिमम अगर मैं बात करता हूं तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज, मिनिमम अगर मैं यहां पे बात करता हूं तो एट थाउजेंड रुपीज। सो एग्जैक्टली कितना होगा इसके बारे में बात जो है वो आपका रिजल्ट आने के बाद में करेंगे। बहुत गजब वाला सरप्राइज जो है मेरे पास में आप सभी लोगों के लिए है, गॉट द पॉइंट। बट फिलहाल कंपैरिजन यहां पे क्या चल रहा है कि अगर मैं पैसे की बात करूं, वो वाला पैसा जो आपके मां-बाप ने बहुत ही मेहनत से कमाया था, उसकी बात अगर मैं यहां पे करूं। अच्छा, दूसरी एक और बात, क्या सर ऐसे कितने बच्चे हैं जिनके शहर में सर बोले बाजू वाली जगह है सर, एक गली छोड़ के वहां पे बोले हमारी क्या होती है क्लासेस होती हैं, तो बहुत बोले ट्रेवल करना नहीं पड़ता है। सर मैक्सिमम बच्चों की बात अगर मैं करूंगा तो आप या तो आसपास के गांव में रहते हैं या तो फिर आप मेट्रो सिटीज में रहते हैं। अगर आप आसपास के गांव में रहते हैं तो वहां से उठ के आप जाएंगे कहां पे, वो शहर में जहां पे फेस टू फेस क्लास होती है। क्लास के लिए पचास हजार से लेके सत्तर हजार रुपए तो वहां पे लगाना ही पड़ेगा, लेकिन वहां पे हॉस्टल में रहना, वहां पे टिफिन के लिए अरेंजमेंट जो है वो करवाना, वहां पे ट्रैवलिंग का अरेंजमेंट जो है वो सब करवाना, स्कूटी लेके जाना, तकरीबन अगर मैं यहां पे बात करूं तो एक लाख से लेके डेढ़ लाख रुपया जो है वो आपका वहां पे खर्च हो जाता है अननेसेसरीली, अननेसेसरी, कोई सेंस नहीं बनता ये वाली चीज का। अच्छा दूसरी बात एक और क्या कि जब आप किसी दूसरे शहर में जा रहे हैं, वहां पे आपके दोस्त बन रहे, शाम को अरे बोले भाई बहुत थक गए हैं, क्या करें, चलो एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज जो है वो बोले वहां पे कर लेते हैं, दोस्तों के साथ में मॉल घूमने के लिए चले गए, मूवी देखने जा रहे हैं, फिर धीरे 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 पता ये चला कि जो आपका टारगेट था, जो आपका पथ था, वहां से आप क्या हो चुके हैं, भटक चुके भाई। गए थे पढ़ाई करने के लिए भाई साहब, जाकर सिनेमा देखने जा रहे भाई साहब, हैं, निब्बे निब्बियों का खेल जो वो चालू हो जाता है वहां पे। तो ये बहुत ध्यान रखिएगा, आपका टारगेट है एज सुन एज पॉसिबल मुझे क्वालिफाइड Company Secretary जो है वो मुझे बनना है, और उसके लिए मुझे पूरा का पूरा फोकस जो होगा ये पढ़ाई पर रखना बहुत जरूरी है, राइट। तो sir face to face classes की बात अगर मैं करूंगा तो तकरीबन पचास हजार रुपया जो है वो आपकी क्लासेस का खर्चा और तकरीबन डेढ़ लाख रुपया जो है वो आपका रहने का, खाने का, पीने का, जाने का जो खर्चा होगा वो, यानी कि आप यहां पे दो लाख रुपए अगले छह महीने के अंदर क्या करने वाले, खर्च करने वाले। लेकिन अगर मैं ऑनलाइन क्लासेस के बारे में बात करूंगा, घर बैठे बैठे आप पढ़ाई करेंगे, आठ हजार रुपए से लेके ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज के अंदर आपकी पूरी पढ़ाई जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से हो जाएगी। मां के हाथ का बना हुआ खाना जो है वो आप आराम से खाएंगे, अपने कंफर्ट के हिसाब से आप अपनी पढ़ाई जो है वो यहां पे करने वाले। दूसरी बात सर, समय, समय, समय बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। सर यहां पे अगर मैं बात करूं तो आपका समय जो है वो बर्बाद बहुत ज्यादा होने वाला है। क्यों ऐसा? ध्यान से, आठ सब्जेक्ट हैं, बोले हाँ। आठ सब्जेक्ट की क्लासेस के बारे में अगर मैं बात करूंगा, अगर लगातार क्लासेस भी आपकी रही तो आठ घंटे की क्लासेस रहेंगी, बोले बिल्कुल सही बात है सर। तो मुझे क्या करना होगा, सबसे पहले तो मैं सुबह आठ बजे उठूंगा, नहाऊंगा धोऊंगा तैयार होऊंगा, मम्मी वहां पे मेरा खाना बनाएगी और मैं दस बजे की क्लास करने के लिए नौ बजे घर से निकलूंगा या साढ़े नौ बजे मैं घर से निकलूंगा। तो आठ से लेकर दस बजे तक का जो टाइम पीरियड आपका था, ये आपका इस प्रिपरेशन में क्या हो गया, वेस्ट हो गया। दस बजे आप वहां पे गए हैं फेस टू फेस क्लास के अंदर, आपने शाम तक की क्लास अटेंड करी, छह बजे तक की, एग्जॉस्ट हो चुके हैं खतरनाक तरीके से। फिर वहां से आप ट्रेन में बैठकर, बस में बैठकर, खुद की गाड़ी चलाकर आप घर पे आएंगे। घर पे आने के बाद में थोड़ा सा आप रिलैक्स करेंगे, कहेंगे यार मैं बहुत थक चुका हूं, मम्मी मुझे खाना दे दो, मुझे पीना दे दो, मुझे आराम करना है। टीवी देखने बैठ जाओगे, कम से कम तीन घंटे आपके यहाँ पे वेस्ट होने वाले हैं। पांच घंटे, दो घंटे सुबह के, तीन घंटे शाम के, ये तीन घंटे अगर आपने पढ़ाई पे और अच्छे से लगाए होते तो हंड्रेड परसेंट बात है कि आपका ऑल इंडिया रैंक जो है वो आराम से आ गया होता। सेल्फ स्टडी जो आपकी है वो आराम से यहां पे हो गई होती। गॉट द पॉइंट? अगर मैं ऑनलाइन क्लास की बात करूं, घर पे बैठे सर, घर पे बैठे दस बजे क्लास स्टार्ट होने वाली है, पांच मिनट पहले अगर आपने अपने सिस्टम में लॉगिन किया, आप क्लासेस को देखना स्टार्ट कर देंगे। क्लासेस को देखना आपने स्टार्ट किया, एक घंटे की आपकी क्लास हुई, फिर उसके बाद में, फिर उसके बाद में आपकी जो अगली क्लास है उसके बीच में आपके पास में ब्रेक है, आप वहीं पे घर बैठे बैठे गरम गरम मम्मी के हाथ का नाश्ता जो है वो आप कर सकते हैं। सर मैं सुबह नहा के भी नहीं बैठा था, जाके नहा के आ जा बेटा, जा नहा सकते हैं, राइट। बाकी और कोई काम अगर आपका होगा तो वो आप यहां पे कर सकते हैं। दूसरा एक पॉइंट और सुनो, क्या कभी मान लीजिए ऐसा हुआ कि सुबह मेरी क्लास हुई, फिर दोपहर को, मतलब मेरी क्लास के बाद में जो अगली क्लास थी वो सूरज सर की थी, लेकिन उनकी तबीयत खराब हो गई, दो घंटे की उनकी क्लास थी टैक्स लॉ की, तबीयत खराब हो गई। अगर फेस टू फेस क्लास हो रही है तो दो घंटे वहां पे बैठे रहो, दूसरों के मुंह देखते रहो, राइट। लेकिन ऑनलाइन क्लास में आप अपने अदर जो काम रहेंगे वो वहां पे कर सकते हैं, आप घर के कामों में हाथ बढ़ा सकते हैं, या जो भी और कोई कमिटमेंट आपका होगा वो आप वहां पे पूरा कर सकते हैं, जो फेस टू फेस क्लास में नहीं कर पाएंगे। गॉट द पॉइंट? फिर इसके बाद में अगर मैं बात यहां पे करूंगा सर ट्रेवल, ये तो मैं पहले ही आपको बता चुका हूं मेरे भाई, कम से कम दो घंटे का ट्रेवलिंग जो है वो आराम से आपको लगने वाला है। लेकिन अगर मैं यहां पे बात करूं, ना ही तो ट्रेवलिंग का कोई कॉस्ट आपको लगेगा और ना ही जो टाइम आपका है जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए बोथ ग्रुप को पास करने के लिए और ऑल इंडिया रैंक को हासिल करने के लिए, वो भी आपका यहां पे बर्बाद नहीं होगा। फिर इसके बाद में भाई साहब ये जो पॉइंट है ना, ये तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। क्या सर मेरी बारहवीं क्लास पूरी हो चुकी है, अब मैं सीएस करने की बात यहां पे कर रहा हूं एग्जीक्यूटिव लेवल है, लेकिन ट्वेल्थ के साथ साथ में ग्रेजुएशन भी आपको करना है। कई बच्चे ऐसे होंगे जो एलएलबी करने के बारे में सोच रहे हैं, कई बच्चे ऐसे होंगे जो कि रेप्यूटेड कॉलेज से बीकॉम करने के बारे में सोच रहे हैं। मेरे भाई आपको कॉलेज जाना पड़ेगा। सर वो मॉर्निंग के टाइम पे कॉलेज जाऊं या फिर मैं फेस टू फेस क्लासेस को अटेंड करूं? अरे ये तो पंगे वाली बात हो गई। अगर कॉलेज नहीं जाऊंगा तो वहां पे अटेंडेंस पूरी नहीं होगी, अगर अटेंडेंस पूरी नहीं होगी तो मुझे एग्जाम देने के लिए नहीं मिलेगा, और अगर मैं क्लासेस में नहीं जाता हूं तो मुझे कुछ समझ में ही नहीं आएगा, तो मैं सीएस का एग्जाम कैसे दूंगा? तो दोनों में से कोई एक चीज को आप छोड़ने की बात करेंगे।
और ग्रेजुएशन भैया पोस्ट ग्रेजुएशन करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट वाली चीज है, आप वो तो छोड़ ही नहीं पाएंगे, राइट। तो क्या डिसाइड करेंगे, जान दे यार ये सीएस वगैरह मेरे से नहीं होता, आप वो छोड़ दोगे। ऑनलाइन क्लासेस की बात अगर मैं करूंगा, आपने सुबह के टाइम पे अगर आपका कॉलेज का कमिटमेंट था आपने वो पूरा कर लिया, फिर उसके बाद में ऑनलाइन क्लासेस का एक्सेस शाम को भी आपके पास भी है, आज भी आपके पास में है, कल भी आपके पास में है, परसों भी आपके पास में है। सर दो साल तक ऑनलाइन क्लासेस का जो एक्सेस है वो आपके पास में रहता है। आप जब अपने हिसाब से, अपने टाइम के हिसाब से, अपने कन्वीनियंस के हिसाब से आप उसको देख सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है। कभी भी ट्वेंटी फोर बाय सेवन आधी रात को उठ के अगर आपका मन हो रहा है कि वैसा मेरे को क्लासेस करने की है, आप वो क्लासेस को कर सकते हैं, जो कि फेस टू फेस में सवाल ही पैदा नहीं होता है, ऑप्शन ही आपके पास में नहीं रहेगा, राइट। चलिए फिर इसके बाद में अगर मैं बात यहां पे करता हूं तो डाउट सॉल्विंग, मेरे भाई डाउट सॉल्विंग, सर मैक्सिमम बच्चों की बात अगर की जाए ना, अस्सी परसेंट बच्चे ऐसे होते हैं जो इंट्रोवर्ट होते हैं। सर अगर मैं इतने सारे बच्चों के बीच में जाके सवाल पूछूंगा, सर मेरे को एक डाउट था, बैठ जा नीचे, था तेरे को डाउट, बैठ नीचे, कोई डाउट नहीं बोले, राइट। या फिर आपको खुद को ये लगेगा यार मैं बार बार डाउट पूछूंगा बुरा लग जाएगा या ऐसा कुछ हो जाएगा। लेकिन अगर मैं ऑनलाइन क्लासेस की बात करूं, भाई साहब आपका चेहरा सामने नहीं है, जितनी बार आप डाउट पूछना चाहते हैं उतनी बार, जितने नए नए डाउट आप वहां पे पूछना चाहते हो उतने नए नए डाउट जो आपके रहेंगे ना वो आप सिंपली वहां पे पूछ सकते हैं। एग्जाम्पल मैं आपको यहां पे दिखाता हूं बाकायदा, राइट। सर यहां पे CSCARTINDIA का डाउट सॉल्विंग सेशन का ये अलग से एक पेज जो है वो बनाया जाता है। गॉट द पॉइंट। इसमें अगर आप देखोगे सबसे पहले आपको यहां पे दिखाई देगा एक जून दो हज़ार बाईस, यहां पे छह का मतलब है जून और एक का मतलब है डेट और दो हज़ार बाईस, ठीक है, एक तारीख को। फिर इसके बाद में अगर आप नीचे जाते हो, नीचे जाते हो, नीचे जाते हो, दो तारीख को, फिर उसके बाद में अगर ऐसे आप नीचे जाते हो, नीचे जाते हो, नीचे जाते हो, तो फिर उसके बाद में, उसके बाद में, उसके बाद में दो के बाद, ये देखो दो तारीख को देखो कितने सारे डाउट्स, कितने कितने कितने, फिर तीन तारीख, यानी कि दो दिन के अंदर अगर आप देखोगे तो एक सौ छप्पन डाउट जो है वो यहां पे पूछेगा, राइट। अगर मैं ऐसे करके जाता हूं नीचे कि सर पूरी बैच खत्म होने तक जरा बताएंगे क्या कि कितने डाउट्स यहां पे पूछ लिए गए, मेरी उंगली स्क्रॉल करते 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 हो जाएगी पागल, और फिर भी यहां पे मैं आधे ही पेज पे पहुंचा हूं। गाइस कैन यू बिलीव कि यहां पे अगर मैं नंबर ऑफ डाउट्स के बारे में बात करूंगा, अगर मैं नंबर ऑफ डाउट्स के बारे में यहां पे बात करूंगा करूंगा करूंगा, अभी तो छह हजार ही चल रहा भाई, जल्दी आ जाओ। हाँ ये देखिए भाई साहब, डेट एंड टाइम के साथ में यहां पे अगर आप देखोगे आठ हजार छह सौ डाउट्स जो हैं वो अभी तक ये बैच के अंदर, लेकिन कब से लेके कब तक की बात कर रहे हो भाई साहब आप, फर्स्ट ऑफ जून से लेके एटीन्थ ऑफ नवंबर तक के बारे में बात जो है वो मैं यहां पे आपके सामने कर रहा हूं। आठ हजार छह सौ डाउट जो है वो बच्चे यहां पे पूछ रहे हैं और उनका जवाब जो है वो यहां पे बच्चों को मिल रहा है। अंडरस्टूड द पॉइंट? चलिए सर, फिर इसके बाद में अगर मैं बात करूंगा तो अगला जो टॉपिक यहां पे आपका है डाउट सॉल्विंग के अलावा, सर बोले कंसेप्ट रिपीट। एक बार फैकल्टी ने पढ़ा दिया, फैकल्टी की क्लास हो चुकी है, उसके बाद में वो जा चुके हैं, आप वही कंसेप्ट को दोबारा से रिपीट करने की बात नहीं कर सकते हैं, राइट। फैकल्टी को ये नहीं बोल पाएंगे सर ये टॉपिक मेरे को समझ में नहीं आया, दोबारा बता दो। चलो ठीक है, एक बार शायद बता भी दिया जाएगा, दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार नहीं बता पाएंगे। लेकिन सर मुझे कुछ समझने में टाइम लगता है, मैं क्या करूं, राइट। तो आपके पास में जो ऑनलाइन क्लासेस का एक्सेस रहता है, कंसेप्ट पढ़ा समझ में नहीं आया वापस से लो फिर से पढ़ो, कंसेप्ट पढ़ा समझ में नहीं आया वापस से लो फिर से पढ़ो, कंसेप्ट पढ़ा नहीं समझ में आया वापस से लो फिर से पढ़ो। कितनी बार है? एक बार, दो बार, तीन बार, दस बार, सौ बार, जितनी बार समझ में नहीं आया उतनी बार आप उसको रिपीट करो, आपको कोई प्रॉब्लम वाली बात वहां पे नहीं है, आराम से आपका जो कंटेंट रहेगा वो वहां पे क्या होगा, रिवाइज हो जाएगा, राइट। और फिर इसके बाद में ऑल टाइम अवेलेबिलिटी, भाई साहब ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक वाली चीज है कि अगर मैं ऑनलाइन आपके फैकल्टी के अवेलेबिलिटी के बारे में बात करूंगा तो twenty four by seven doubt solving session किसके ऊपर सर, ये व्हाट्सएप के ऊपर। जब भी आपको कोई डाउट आया, रात को तीन बजे आप पढ़ाई कर रहे थे भाई साहब, रात को तीन बजे आप पढ़ाई कर रहे थे, आपको डाउट आया, आपको लगा कि यार ये तो मुझे पूछना पड़ेगा, आपने क्या किया, इमीडिएटली आपकी फैकल्टी को व्हाट्सएप कर दिया, सर मेरा ये टॉपिक पे डाउट है, प्लीज ये डाउट को आप सॉल्व कर दीजिए। गॉट द पॉइंट? जैसे ही आपकी फैकल्टी फ्री होती है, आपने रात को तीन बजे मैसेज किया, एक बार तो मेरे साथ हुआ था, तीन बजे रात को मैसेज आया, पांच बजे मैं सुबह उठा लघु शंका के लिए, गॉट द पॉइंट, वहां देखा अरे किसी बच्चे का डाउट आया, मैं वहां सुबह पांच बजे वहां पे रिप्लाई कर रहा हूँ, सब बोले आप जगे हो, मैं कहा नहीं जगा वो नहीं हूं, मैं वॉशरूम गया था तो यहाँ पे डाउट देखा, मैंने रिप्लाई कर दिया। गॉट द पॉइंट? जैसे ही फैकल्टी फ्री होती है वैसे ही आपको रिप्लाई जो है वो वहां पे मिल जाता है, राइट। तो ये मेरे भाई आपके ऐसे फैसिलिटीज हैं ऑनलाइन वाले के अंदर जो कि फेस टू फेस में नहीं मिलते। इसका मतलब ये है कि ऑनलाइन में आपका जो पैसा है वो कम खर्च होता है, लेकिन यूटिलाइजेशन की बात अगर मैं यहां पे करूंगा तो मैक्सिमम यूटिलाइजेशन जो है वो आपको यहां पे करने को मिलता है। इसीलिए just say no to the face to face classes, right. चलिए सर, फिर इसके बाद में अगला पॉइंट आता है क्या कि आपको थर्टीएथ ऑफ अप्रैल तक अपनी जो क्लासेस है ये करनी है कंप्लीट, जैसा कि अपना प्लान ऑफ एक्शन था। फिर इसके बाद में आपका रिवीजन, अमेंडमेंट्स, मैराथन और लाइव टेस्ट सीरीज वगैरह जो आपके रहेंगे ये यहां पे सिंपली हो जाएंगे स्टार्ट, जो कि एक महीने के लिए चलेंगे। और फिर इसके बाद में जून दो हज़ार तेईस का जो एग्जाम आपका रहेगा वो यहां पे होगा। एंड भैया इतना प्रिपरेशन करने के बाद में तो मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूं कि जैसे बाकी जो बच्चे हैं उनका एग्जाम हर बार ऐसा होता है। CSCARTINDIA की लेगेसी है मेरे भाई, क्या कि कोई भी अगर मैं बात करूंगा बैच के बारे में, कोई भी बात करूंगा एग्जाम के बारे में, तो हर एग्जाम में ऑल इंडिया रैंकर्स आती आते हैं। गॉट द पॉइंट? अगर मैं 2022 के बारे में बात करूं तो दो बार रिजल्ट यहां पे आ चुके हैं और ये दो बार के रिजल्ट्स को मिला के अगर मैं बात करूं तो 11 से 12 ऑल इंडिया रैंकर्स जो हैं, ये एक बैच के मैंने आपको दिखाए, फिर इसके बाद में अगर मैं बात करूंगा तो दूसरे बैच के ये वाले। गॉट द पॉइंट? 11 से 12 ऑल इंडिया रैंकर्स जो है वो हर बार आते हैं, हर बार इन द सेंस एक साल के अंदर आपके आते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है मेरे भाई। ये समझ में आया? तो बस आपको भी क्या करना है, जैसे जैसे हम यहां पे गाइडेंस आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, बस उसी के साथ में अपने आप को इस चीज में आपको झोंक देना है और पूरा 100% जो है वो आपको यहां पे देना रहेगा, राइट। चलिए सर, अगला सवाल यहां पे आता है कि सर ठीक है, प्रिपरेशन का तो समझ में आ गया, लेकिन सर अगर CS Executive को एक ही अटेम्प्ट में पास करना होगा तो बोले और क्या-क्या चीजों को ध्यान यहां पे रखना चाहिए। तो गाइस ये बहुत ध्यान से, ये शायद मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, दोबारा मैं आपको यहां पे बताना चाहूंगा कि सर 5 पिलर्स हैं, जिन 5 पिलर्स के ऊपर CSCARTINDIA जो है वो भी बिलीव करता है और उसी की वजह से जो रिजल्ट है वो हमेशा अमेजिंग आता है और आपको भी बिलीव करना चाहिए। क्या? सबसे पहली बात, जो भी पढ़ाई करेंगे वो कंसिस्टेंसी के साथ करेंगे, लगातार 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 लगातार। सुना होगा आपने, मैंने बार-बार कहा है, करत करत अभ्यास जड़मति होत सुजान। बार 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 प्रैक्टिस करेंगे, लगातार अगर प्रैक्टिस करेंगे तो सर कछुआ जो है वो भी बोले किससे आगे निकल गया था, खरगोश से आगे निकल गया था, तो हम क्यों नहीं निकल सकते, राइट। दूसरा यहां पे पॉइंट आता है कंसेप्चुअल क्लैरिटी। कभी भी कभी भी एग्जाम को पास करने के हिसाब से पढ़ाई मत करो, बल्कि नॉलेज को हासिल करने के हिसाब से पढ़ाई करो। अगर नॉलेज के पीछे भागोगे तो गारंटी की बात है कि डिग्री जो है वो साथ में चली हुई आएगी, लेकिन अगर डिग्री के पीछे भागोगे तो जस्ट एक एवरेज इंसान जो है वो बन के रह जाओगे, इवन डिग्री आने के बाद भी, और डिग्री भी आएगी क्या इस बात की भी गारंटी जो है वो नहीं आ पाएगी, राइट। तीसरा जो पॉइंट यहां पे आता है वो है आपका रिविजन। ये तो मेरे भाई मैं आपको हमेशा दिखा ही चुका हूं कि यहां पे CSCARTINDIA ये कोशिश करता है कि आपका जो रिवीजन है वो एक बार नहीं बल्कि एक सब्जेक्ट जो आपका रहेगा वो 10 बार आप यहां पे क्या कर चुके हो, रिवाइज कर चुके हो। गॉट द पॉइंट? तो अगर आपने साइंटिफिक तरीके से, इफेक्टिव तरीके से, सही समय पे सही रिवीजन अगर आपने किया ना, तो भैया उसका जो इंपैक्ट होगा वो आपका अलग ही रहेगा, राइट। चलिए फिर इसके बाद में अगर मैं यहां पे बात करता हूं रिवीजन के अलावा अगर मैं यहां पे बात करूंगा तो ये आपका आ जाएगा writing practice, very much important. Sir C S W D में थे, एमसीक्यू वाला पैटर्न हुआ करता था, ठीक है, क्या करना है, आंख बंद करके टिक करना है।
कोई practice नहीं करनी थी वहां पे। लेकिन अभी जब मैं एग्जीक्यूटिव के बारे में बात करूंगा, आपको आंसर जो है वो इलोबरेट करके वहां पे लिख के आना पड़ेगा, पूरा बताना पड़ेगा वहां पे, थोड़ा सा प्रोफेशनल लैंग्वेज में, बीकॉम वाली लैंग्वेज में नहीं। अदरवाइज सर बीकॉम वाले भी कॉमर्स पढ़ते हैं, आप भी कॉमर्स पढ़ते हो, what is the difference between both of you? Nothing, same चीज है, राइट। तो ऐसे केस में अगर मैं बात यहां पे करूंगा तो क्या कहा गया कि आपको यहां पे राइटिंग practice जो है वो आज से ही स्टार्ट करना होगा, मतलब कि रिजल्ट आने के तुरंत बाद से स्टार्ट करना होगा, और यह डिसाइड करना पड़ेगा कि मुझे हर सब्जेक्ट का एक दिन में एक क्वेश्चन जो है वो यहां पे लिखना है। अगर मैंने एक सब्जेक्ट का एक क्वेश्चन भी यहां पे लिखा तो एग्जाम होने तक 180 क्वेश्चन जो है मैं यहां पे लिख चुका हूंगा। और अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल कि मेरे ऐसे कुल मिला के 5 सब्जेक्ट हैं जो कि कौन से वाले हैं, थ्योरेटिकल वाले हैं, सर 900 क्वेश्चंस का practice जो आपका होगा वो आप यहां पे कर चुके होंगे आपके एग्जाम आने तक। अगर 900 क्वेश्चंस की बात मैं यहाँ पे करूं, आप सोच के देख लीजिए मेरे भाई कि कितना खतरनाक लेवल पे आपका प्रिपरेशन जो है वो हो चुका होगा, और आपकी जो राइटिंग है, जिनकी इंग्लिश भी वीक होगी ना, वो भी यहाँ पे एक्सपर्ट बन चुका होगा, not on the very first day. लेकिन अगर मैं ये डेट तक के बारे में बात करूंगा तो आप यहाँ पे एक्सपर्ट बन चुके होंगे। अंडरस्टूड द पॉइंट? बोल ठीक है साहब। फिर इसके बाद में अगर मैं बात करता हूं लास्ट पॉइंट के बारे में, तो ये आ जाएगा आपका कौन सा सर, टाइम मैनेजमेंट। काफी सारे बच्चे होते हैं जो कहते हैं सर पढ़ाई बहुत अच्छे से हो गई, हर क्वेश्चन का आंसर जो वो हमें आता है, लेकिन पेपर छूट गया सर, 80 मार्क का ही पेपर हो पाया, 90 मार्क का ही पेपर हो गया हो पाया, 85 मार्क का ही पेपर हो पाया, पेपर छूट गया और उसकी वजह से मैं फेल हो गया, राइट। तो गाइस ये बहुत ध्यान से, आपका पेपर कभी भी लेंदी नहीं होता है, जितना टाइम पीरियड आपको दिया हुआ रहता है वो हमेशा सफिशिएंट रहता है। बस आपको यहां पे क्या ध्यान देना पड़ेगा, ध्यान ये देना पड़ेगा कि अगर आपका 100 मार्क का पेपर है तो ऐसे केस में उसको सॉल्व करने के लिए 180 मिनट जो है वो आपको दिए गए। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपका एक मार्क का पेपर रहा तो आपके पास में 1.8 मिनट्स हैं, अगर आपका 2 मार्क का क्वेश्चन रहा तो आपके पास में 3.6 मिनट्स हैं, अगर आपका जो क्वेश्चन है वो 3 मार्क का रहा तो आपके पास में 5.4 मिनट्स हैं, अगर आपका जो पेपर है वो 4 मार्क का रहा तो आपके पास में 7.2 मिनट्स है। मेरा मैथ्स कमजोर है, अगर कुछ गलती हुई होगी तो उसके लिए माफ कर दीजिएगा, गॉट द पॉइंट। लेकिन इतने मिनट्स हैं आपके पास में उस क्वेश्चन का आंसर लिखने के लिए। अगर 5 मार्क का पेपर आपका है, अगर 5 मार्क का आपका क्वेश्चन है तो ऐसे केस में आपके पास में 9 मिनट्स का टाइम जो है वो है भाई साहब उसको सॉल्व करने के लिए। आज से ही इस बात को आप गांठ बांध लीजिएगा और ट्राई करना है कि इतनी ही देर में आपका आंसर जो है वो यहां पे लिख के हो जाए। गारंटी देता हूं मेरे भाई, कभी भी ऐसा नहीं हो पाएगा कि आपका पेपर जो है वो आधे में छूट जाए और आप चीजों को प्रॉपर तरीके से ना करें। एंड मेरे भाई जो नेक्स्ट वाला पॉइंट आपका यहां पे आता है, पांचवां पॉइंट, जो कि भाई साहब मैं कहना चाहूंगा कि फिलहाल आप सभी लोगों के लिए बहुत मतलब बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है, कौन सा? Stay away from the negativity. Guys आप लोगों ने ये देखा होगा सीएसडब्ल्यूडी के टाइम पे कि आप लोगों से पढ़ाई, आप लोगों को पढ़ाई से डिस्ट्रैक्ट करने के लिए अलग-अलग टाइप की हरकतें जो है वो लोगों के द्वारा की जाती थी। कैसी?
सब बोले या तो आपका जो नंबर है उसको चोरी करके किसी दूसरे व्हाट्सएप ग्रुप पे ज्वाइन कर दिया जाता था, या तो आपको जो झूठे वाले जो स्टडी मटेरियल वगैरह है, गलत गलत स्टडी मटेरियल जो है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करने की बात जो है वो करी जाती थी, राइट। या फिर या फिर आपको फेक बातें बता दी जाती थी कि सीएस आईसीएसआई का सीएसडब्ल्यू का जो एग्जाम है वो प्रीपोन्ड कर दिया गया है, नवंबर में नहीं होगा, बल्कि बोले अब वो कब होने वाला है, अक्टूबर वाले महीने में होने वाला है। गॉट द पॉइंट? ताकि आप अपनी पढ़ाई से डिस्ट्रैक्ट हो जाएं और CSCARTINDIA की जो सक्सेस जर्नी है उसका हिस्सा आप यहां पे ना बन पाए। गॉट द पॉइंट? ऐसी कोशिशें जो हैं वो CS Executive में भी की जाएंगी और उसका कारण बहुत सिंपल सा है मेरे भाई। क्या? सबसे पहली बात कि CSCARTINDIA ने जब पहली बार सीएसडब्ल्यूटी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस को प्रोवाइड करना स्टार्ट किया तो उसके पहले लोग दस हजार रुपए से लेके पंद्रह हजार रुपए या बीस हजार रुपए जो है वो सीएसडब्ल्यूटी को पढ़ाने के लिए चार्ज किया करते थे, जो कि अब लगभग पूरा ठप हो चुका है। तो CSCARTINDIA जो है वो लोगों की नजरों में खटकता है। अगर मैं CS Executive के बारे में बात करूं तो सर CSCARTINDIA के आने के पहले एक एक क्लास के लिए पचास हजार रुपए से लेकर सत्तर हजार रुपए की जो फीस है वो चार्ज की जाती थी CS Executive के लिए, राइट। और वहीं पे अगर मैं CSCARTINDIA के बारे में बात करूंगा तो बीस हजार रुपए के अंदर आपका पूरा एग्जीक्यूटिव जो है वो यहां पे आपका प्रिपेयर हो जाता है, वो भी क्वालिटी वाले क्लासेस के साथ में, क्वालिटी वाले नॉलेज के साथ में, जहां पे हर अटेम्प्ट के अंदर बच्चे जो है वो ऑल इंडिया रैंक लेके आते ही आते हैं उनके साथ में। और वहीं पे जो पचास हजार रुपए, साठ हजार रुपए, सत्तर सत्तर हजार रुपए चार्ज किया करते थे, अगर मैं उनके रिजल्ट के बारे में बात करूं तो नेगेटिव रिजल्ट जो है वो यहां पे रहा करते थे। गॉट द पॉइंट? तो CSCARTINDIA का आंखों में खटकना जो है वो यहां पे बनेगा ही बनेगा। और जैसी हरकतें सीएसडब्ल्यूटी में हुआ करती थी, जैसे ही आपका एडमिशन का प्रोसेस यहां पे स्टार्ट होगा ना, वैसे यहां पे भी वो हरकतें करना स्टार्ट कर दिया जाएगा। क्यों? सब बोले ये तो सबको पता है कि CSCARTINDIA का जो काम है, जो मेहनत है, उसको खराब नहीं कर सकते, क्योंकि मेहनत करने से हम पीछे नहीं हटते, लेकिन नाम खराब करने की कोशिश जो है वो जरूर की जाएगी। क्योंकि आपने सुना होगा ये चीज के बारे में कि भैया जिसका काम खराब ना कर सको उसका क्या कर देते हैं, नाम खराब कर देते हैं, ताकि वो लोग डिमोटिवेट हो जाए और अपने जिंदगी में वो आगे ना बढ़ पाए, भले ही मेहनत कर रहे हो। गॉट द पॉइंट? तो गाइज ये ध्यान रखिएगा कि यहां पे भी यानी कि CS Executive में भी ऐसी हरकतें जो है वो होने वाली हैं। कोशिश करी जाएगी चीजों को नेगेटिव करने के बारे में, फेक ऑडियो सुनाए जाएंगे, फेक आपको कमेंट्स वहां पे दिखाए जाएंगे, फेक आपको वीडियो जो है वो दिखाने की कोशिश की जाएगी, आपको भटकाने की कोशिश जो वो वहां पे की जाएगी कि ऐसा है, वैसा है, फलाना है, ढिमका है, राइट। और ऐसा हुआ भी है, हिस्ट्री में भी होते आया है। और काफी सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो स्टार्टिंग में क्या होते हैं, थोड़े से डाइवर्ट हो जाते हैं कि सर मैं तो बहक गया था, और फिर उसके बाद में जब पूरी बैच खत्म हो जाती है तो फिर वापस से आते हैं और कहते हैं कि सर बहुत बड़ी गलती हो गई कि मैं बहकावे, बहकावे में आ गया, लोगों की जो बातें हैं वो मैंने यहाँ पे सुन ली और मैंने अपना जो करियर है वो यहाँ पे दाव में लगा दिया। जैसे कि यहाँ पे इस बच्चे के बारे में बात कर लीजिए, अभी रिसेंटली दिसंबर 2022 के लिए बच्चों के जो प्रिपरेशन है वो कंप्लीट हो जाने के बाद में I got this message from our ex C S W T student, जो कि पहले अपने पास में था लेकिन एग्जीक्यूटिव में फिर से बहक के कहीं और चला गया। अब ये बेचारा कहता है कि सर हमारा जो सिलेबस है बीच में लटका पड़ा है, भगा भगा के बोले पूरा का पूरा जो सिलेबस था उसको कंप्लीट कर दिया। डाउट सॉल्विंग के बारे में अगर बात करेंगे कोई डाउट सॉल्विंग वगैरह जो है नहीं करी गई। अगर एक सवाल के बारे में तीन चार बार पूछ लिया गया तो बोले भाई साहब जाओ, नो सॉल्यूशन बोले, गॉट द पॉइंट। ऐसा बोले कर दिया गया जिसकी वजह से आज बोले कोई भी पॉजिटिविटी मेरे दिमाग में नहीं है और हार के मुझे यहां पे डिसाइड करना पड़ रहा है कि मैं अपना एग्जाम दिसंबर में नहीं दे पाऊंगा, मुझे ये एग्जाम अगले जून में देना है। यानी कि छह महीने अगर मैं यहां पे बात करूं तो सीधे क्या हो गए, बर्बाद हो गए, राइट। चाहे आप इनकी बात कर लो, चाहे आप इनकी बात कर लो, ये समझ में आया? तो गाइज ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, हमें यहां पे नेगेटिविटी से दूर रहना है, जैसे हम लोग सी एस डब्ल्यू टी में रहे थे, और वापस से हमें यहां पे ठानना होगा कि भैया जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। और इस बार आप लोगों के लिए टारगेट सिर्फ ये नहीं है कि हमें सी एस डब्ल्यू टी पास करना है, राइट, बल्कि इस बार हमारा टारगेट यहां पे यह है कि हमें CS Executive के अंदर सिर्फ पास नहीं करना है, हमें ऑल इंडिया रैंक हासिल करना है। और इस टारगेट को अचीव करने के लिए पूरे पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ में, पूरे पॉजिटिव एनर्जी के साथ में हमें बस आगे बढ़ते जाना है, बढ़ते जाना है, बढ़ते जाना है और हमें इस चीज को करके दिखाना है। So let's decide once again कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। मिलते हैं क्लासेस के अंदर, till then take care, bye bye and love you.